नमस्कार हमारी राय में आपका स्वागत है लगता है हमारे राजनेताओं को अब इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि उनके बयानों से किसी को दुख पहुंच सकता है या कोई विवाद खड़ा हो सकता है या कोई गलत मिसाल कायम हो सकती है नीजी जीवन में आपके विचार जो भी हो सारवजनिक तौर पर जुबान संभाल कर ही बोलनी चाहिए लेकिन जब संसद के भीतर शब्दों की मर्यादा तूटने पर मेजें थप थपा कर ठहा के लगाये जा सकते हैं तो सदन के बाहर सोच समझकर बोलनी की जहमत कौन उठाए ये बात इसलिए क्योंकि हाल ही में जिम्मेदार पदों पर बैठे तीन ऐसे लोगों के बयान आये हैं जो उनकी पद की गरिमा के अनुकूल नहीं है पहला बयान है गोवा में मनोहर पडरिकर सरकार में टाउन एंड कंट्री प्लानिंग मिनिस्टर विजे सरदेसाई का विजे सरदसाई जी ने गोवा बिजनेस फेस्ट में उत्तर भारती अपरेटकों के लिए कहा है कि उत्तर भारती टूरिस्ट गोवा में हरियाना बनाना चाहते हैं हम इसे दूसरा गुरगाओं नहीं बनने देना चाहते है सरदेशाई ने ये भी कहा है कि हमारे मुख्यमंत्री गोवा में टूरिस्टों की संख्या बढ़ाने पर जोर दे रहे हैं आज यहां राजी की आबादी से 6 गुना ज्यादा लोग घूमने आते हैं लेकिन इसमें सभी टॉप एंड के टूरिस्ट नहीं बलकि धर्ती की गंदगी है उन्होंने अपनी ही सरकार की सस्ती घरेलू टूरिजम पॉलिसी की भी आलोशना की है हलाकि इस बयान के बाद सफाई देते हुए उन्होंने कहा है कि ये कमेंट कुछ लोगों के लिए था जिनके अंदर सिविक सिंस नहीं है इसे सभी परियाटकों से जोड कर ना देखा जाए 16 लाख की आबादी वाले गोवा में हर साल करीब 65 लाख से ज़्यादा परियाटक पहुंचते है इन परियाटकों के कारण राजी की अर्थ व्योस्था को भी गती मिलती है हलाकि ये सही है कि गोवा के समुद्री तटों और दूसरे परियाटन केंद्रों पर बढ़ती गंदगी एक बड़ी चिंता का विशय है लेकिन इसके लिए उत्तर भारतिये परियाटकों पर इस तरह की टिपनी नहीं की जा सकती सरकार गंदगी फैलाने वालों पर कड़ा जुर्माना लगाए, सफाई कर्मियों की संख्या बढ़ाए, आधनिक तक्नीक का इस्तिमाल सफाई के लिए करे इस तरह के और भी कई उपाय गोवा को सापसुत्रा बनाए रखने के लिए किये जा सकते हैं लेकिन अगर सरदेसाई चाहते हैं कि केवल हाई परफाईल या टॉप एंड के परेटक ही वहाँ पहुंचे तो ये विचार ही लोकतंत्र की भावना के खिलाप है अब सवाल ये उठता है कि क्या इनके राज में अब बोलने लिखने की तरह घूमने की आजादी पर भी पहरा लगेगा दूसरा प्रसंग भी गोवा से ही है कि जहां के मुख्यमंत्री मनोहर परिकर ने भी बीते दिनों एक विवादास्पत बयान दिया वे राजी विधान मंडल विभाग की ओर से किये जाने वाली राजी युवा संसद में युवाओं में नशे की लट पर बात कर रहे थे और इस सिलसिले में उन्होंने कहा कि मुझे डड़ लगने लगा है क्योंकि अब लड़कियों ने भी बीर पीना शुरू कर दिया है उनके इस बयान के बाद हैश्टेग गल्स हूड रिंक बीर अभियान सोशल मीडिया पर छिड़ गया है और बहुत सी लड़किया बीर पीते हुए अपनी तस्वीरें डाल रही है जबकि पर्रिकर के बचाव में भी कुछ लोग आये हैं और वे कह रहे हैं कि उन्होंने नशे के खिलाब चिंता जाहिर की थी न कि लड़कियों के बीर पीने के खिलाब डिवीजन क्लर्क यानि LDC की नौकरियों के लिए लंबी लंबी लाइने कतारें लगी रहती हैं इस बयान से एक जटके में उन्होंने सारे युवाओं को आलसी और कामचोर करार दे दिया है और तीसरा मामला मध्यपरदेश से है जहां की नव निवक्ति राजिपाल आनंदी भी बन सकता है उन्होंने ये भी कहा है कि सभी को सरकारी नौकरी नहीं मिल सकती ऐसे में जरूरी है कि बेरोजगारों के कौसल विकास को प्रोसाहन दिया जाए परिकर और आनंदी बेन पटेल के ये बयान मोधी सरकार की नाकामी को ही पेश करते हैं जब सरकार रोजगार न काम नहीं करना पड़ता है दो साल तक पकोड़ा बेच कर अगर कोई रेस्त्रा का मालिक बन जाता तो सालों से रहरी पटड़ी से कमाई करने वाले कब के सूट बूट में आ चुके होते पकोड़ा बनाना कौशल विकास में आने लगा है तो सारे उचिशिक्षन संस्थान सरक पाश की एक कविता है जिसकी कुछ लाइने इस प्रकार है सबसे खतरनाक होता है हमारे सपनों का मर जाना जी हां सबसे खतरनाक होता है हमारे सपनों का मर जाना तो आज के लिए बस इतना ही देखते रहिए डिवी लाइब नमस्कार